तो गाइस आज के इस वीडियो में हम लोग यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं कि किस तरह से आप लोग जो है वो फोटो को वीडियो में कन्वर्ट कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, आपके पास अगर ढेर सारा फोटो पड़ा हुआ है और उन सारे फोटो को आप लोग वीडियो में अगर कन्वर्ट करना चाहते हैं तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग इसका पूरा डिटेल को जानने वाले हैं कि किस तरह से आप लोग जो है वो फोटो को वीडियो में कन्वर्ट कर सकते हैं। इसके लिए दोस्तों बस आपको रिक्वायरमेंट होगी एक एंड्रॉइड एप्लीकेशन की। सिंपली वो अगर आपको नहीं मिलता तो जाइए मेरे डिस्क्रिप्शन में और वहां पे मैं इसका लिंक दे दूंगा। सिंपली वो वहां से आपको डाउनलोड कर लेना है और दोस्तों उसी के जरिए हम लोग क्या कर सकते हैं कि जितने सारे मेरे फोटो है उसको हम लोग वीडियो में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों आगे के इस वीडियो में हम लोग पूरा डिटेल को जानने वाले हैं, तो चलिए और वीडियो को शुरू करते हैं। तो गाइस सबसे पहले आपको करना क्या होगा कि आपको जाना होगा मेरे डिस्क्रिप्शन में और वहां जाने के बाद आपको Kinemaster का लिंक मिल जाएगा। सिंपली आपको वो डाउनलोड कर लेना है प्ले स्टोर से और प्ले स्टोर से दोस्तों डाउनलोड कर लेने के बाद आपको ओपन करना है। और जैसे आप लोग ओपन कीजिएगा आपके पास कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। सिंपली आपको सिक्सटीन रेशो नाइन पे क्लिक करना है और आपको यहाँ पर एक मीडिया का ऑप्शन दिख जाएगा। उसके बाद आपके पास जितने भी इमेजेस हैं, आप जिन जिन इमेजेस को वीडियो में कन्वर्ट करना चाहते हैं उनको सिंपली आप टैप करके और इंपोर्ट कर लीजिए अपने टाइमलाइन पे। तो मैं यहाँ से पांच इमेजेस को लेता हूँ क्योंकि अगर मैं ज़्यादा लिया तो वीडियो जो है वो बड़ा बन जाएगा। तो उस केस में मैं यहाँ पर सिर्फ पांच ही इमेजेस को लेता हूँ और उसके बाद हम लोग देखेंगे कि किस तरह से हम लोग अपने फ़ोटोज़ को जो है वो वीडियो में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो मैंने इसको यहाँ से ले लिया हुआ हूँ और उसके बाद दोस्तों आपको अगर फ़ोटो का साइज़ अगर थोड़ा कम करना है, यानी कि फ़ोटो का जो लेंथ है प्ले होने का, उसको अगर आपको थोड़ा कम करना है तो आप यहाँ से इसको कर सकते हैं। जिस फ़ोटो को आप टैप कीजिएगा वो फ़ोटो हाईलाइट हो जाएगा और उसके बाद आप अपने हिसाब से फ़ोटो का जो टाइमिंग है उसको आप लोग सेट कर सकते हैं। आपको ओके कर लेना है। अब पहली बात इसको अगर हम प्ले करते हैं तो ये कुछ इस तरह से देखने को मिल जाएगा, ठीक है। लेकिन दोस्तों इसमें आप लोग अगर ट्रांजेक्शन भी लगाना चाहते हैं तो आप लोग लगा सकते हैं। किस तरह से मैं आपको बताने जा रहा हूँ। सिंपली आपको फ़ोटो पे टैप करना है, आपको इस वाले ऑप्शन में जाना है और फ़ोटो को आपको यहाँ पर रखना है। उसके बाद एंड में आपको फ़ोटो को थोड़ा बड़ा कर लेना है, ओके कर लेना है। फिर से आपको दूसरे फ़ोटो में जाना है, फिर से मुझे इस वाले ऑप्शन में जाना है, यहाँ से ये सही है। उसके बाद एंड में मुझे कितना चाहिए, ये इतना चाहिए। अब क्या होगा मैं आपको दिखाता हूँ। तो आपके पास कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा, ठीक है। इसके बाद हम लोग अगर कुछ टाइम लाइन में और कुछ अगर अपना ट्रांजेक्शन इफेक्ट लाना चाहते हैं तो आप लोग वहाँ वो भी कर सकते हैं। तो उसके लिए सिंपली आपके पास यहाँ ढेर सारा ट्रांजेक्शन होगा, आप किसी को रैंडमली आप एक ओपन कर सकते हैं इस तरह से। और अब दोस्तों अगर हम इसको प्ले करते हैं तो इस तरह से कुछ आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है। तो आपके पास यहाँ ढेर सारा ट्रांजेक्शन है और उसके बाद फाइनली अगर आप लोग ऑडियो को इसमें इंपोर्ट करना चाहते हैं तो जाना होगा आपको ऑडियो के इस वाले ऑप्शन में और आपके पास यहाँ ढेर सारा जो जो आपके पास फ़ोटो है या सॉरी जो जो आपके पास ऑडियो है और जो सा भी ऑडियो आपको पसंद है उसको आपको यहाँ पर इंपोर्ट कर लेना है। तो हम यहाँ से एक फ़ोटो को इंपोर्ट कर लेते हैं इस तरह से, ठीक है।
इस तरह से हम इसको ओपन कर लेते हैं और उसके बाद वो ओके करना है। और दोस्तों अभी आप अगर इसको प्ले कीजिएगा तो इस तरह से म्यूज़िक के साथ में आपको ये सुनाई पड़ रहा होगा, ठीक है। तो इस तरह से दोस्तों ये आपको भी कर लेना है और उसके बाद सिंपली आपको शेयर वाले ऑप्शन में जाना है और यहाँ पर जितना रेजोल्यूशन में चाहिए, अगर फुल एचडी में चाहिए तो आप लोग टेन एट्टी पी में इसको कर सकते हैं और लो से हाई आपको ये हाई कर लेना है, ठीक है। उसके बाद सिंपली आपको एक्सपोर्ट पर क्लिक करना है, यहाँ पर स्किप कर लेना है, ठीक है। अब आपका जो है वो प्रोजेक्ट वो यहाँ पर रेंडर होना शुरू हो गया है। तो दोस्तों कुछ समय के बाद जितना ये टाइमिंग लेता है उसके बाद हम लोग देखेंगे कि मेरा जितना सारा फोटो था वो वीडियो में किस तरह से कन्वर्ट हो गया है, हम लोग थोड़ी देर में देखने वाले हैं। तो इसको होने में जितना टाइम लगेगा वो होने दीजिए। तो ये मेरे पास यहाँ पर हो चुका है और सिंपली आपको यहाँ पर प्ले वाले बटन पे क्लिक करना है और रैंडमली आप जिससे आप प्ले करना चाहते हैं वो आप लोग चूज़ कर सकते हो। तो हम लोग यहाँ पर चूज़ करते हैं एम एक्स प्लेयर और दोस्तों यहाँ पर आप लोग देख पा रहे हैं कि किस तरह से आपको ये जो है फोटो देखने को मिल रहा होगा। तो दोस्तों इस तरह से आप लोग भी जो है वो अपने इस फोटो को जो है वो वीडियो में कन्वर्ट कर सकते हैं Kinemaster की हेल्प से। आशा करता हूँ दोस्तों वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। चैनल पर दोस्तों फर्स्ट टाइम आए तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं दोस्तों एक नए वीडियो के साथ, एक नए टॉपिक के साथ। अभी तक के लिए दोस्तों जय हिंद, वंदे मातरम।